तो कोई भी वेक्ति जो त्राटक करने का इच्छुक हो वो त्राटक अगने पे कर सकता है किसी डॉट को लगा के एक बिंदू बना के कर सकता है जल पे भी कर सकता है त्राटक जल पे भी किया जा सकता है आप मैंसे किसी ने ये नहीं सुना होगा but it is a fact कि जल पे भी त्राटक किया जा सकता है और उसके अनेक प्रकार के फायदे होते हैं आपको ना पता हो तो बता देता हूँ कि पौरानिक काल में भारत में भी, विदेशों में भी जल में देखके लोग वरतमान, भूतकाल और भवश्य की घटनाएं जान लेते थे तो जल पे किया गया त्राटक से भी कई प्रकार के फायदे होते हैं जो अनूठे होते हैं बिल्कुल अलग होते हैं जो फायदे नॉर्मल त्राटक करने से होते हैं वो तो होंगे ही साथ में जल और अगनी पे त्राटक करने के कई प्रकार के और नए फायदे होते हैं मैं सभी यहां अभी डिस्क्राइब नहीं करूँगा सभी के बारे में नहीं बताऊँगा अभी फिलाल उसका रीजन है कि मैं आपको बिगाड़ना नहीं चाहता पत ब्रश्ट नहीं बनाना चाहता गलत रास्ते पर नहीं ले जाना चाहता बड़ जल का त्राटक करने से आपको अपने शरीर पे अपने आप पे काफी बहतर कंट्रोल मिलेगा क्योंकि शरीर में जल की मात्रा कितनी होती है आप जानते हैं तो उस लिहाज से आपका स्वास्थ इंप्रूव होगा कि मात्रा, सुकून की मात्रा और विनम्रता की मात्रा जो भी अच्छा ही है पॉजिटिविटी वो काफी बढ़ती है अगनी पे त्राटक अगर आपको करना है तो आप मुम्बत्ती जला के कर सकते हैं पर मुम्बत्ती की लौँ आपकी आँखों की सिदाई में हो थोड़ा नीचे हो कोई बात नहीं बरट अगर हो सके तो आँखों की सिदाई में हो मुम्बत्ती को इस तरह से लगाए कहीं पर किसी स्टूल पे, किसी टेबल पे कि उसकी law जो है वो आपकी सिधाई में हो और आप अराम से बैठ कर या लेट कर उसको देख सकें अगर आप लेट के भी त्राटक करते हैं तो कर सकते हैं देखिए त्राटक बहुत सारे लोग सूरे पे भी करते हैं पर मैं वो सला आपको नहीं दूँगा करना चाहें कर सकते हैं उसके भी बहुत फायदे होते हैं किरनों को देखना बट मैं वो सगस्ट इसलिए नहीं करूँगा क्योंकि कहीं मान लिजे आपको किसी भी वजह से किसी भी वेक्ति को किसी और वज़े से कुछ मैसूस हो कोई नुकसान या कोई दिकत और वो यह समझे कि मैंने तराटक सजेस्ट किया था उसने सूरे को देखा तो इसलिए दिकत होगी ऐसा नहीं होगा ठीक है तो सूरे को देखके भी तराटक किया जा सकता है